दृष्टांत और रहस्य। हमने ओरिजिनली 26 एपिसोड्स की योजना बनाई थी, पर ये चालीसवां एपिसोड है। मतलब परमेश्वर ने किस हद तक उनको रिवील किया, ये हम बहुत ही गहराई से देख सकते हैं। Let's welcome brother M D Jagan. बहुत सारे सवाल है। Brother Jagan, welcome to the program.
धन्यवाद।
हमने इस कार्यक्रम के बारे में जब सोचा तो हमने सोचा कि बस इतना ही करेंगे, लेकिन पवित्र आत्मा का साथ हमें जो मिला उसने हमें आज ये चालीसवां एपिसोड तक लेकर आया है। अब देखिए, मैं यहाँ कह रहा हूँ कि पवित्र आत्मा का साथ, अब ये जो साथ जो है, जो है इसे हम कैसे महसूस कर सकते हैं, कैसे समझ सकते हैं?
देखिए, परमेश्वर ने कहा मेरे विचार तुम्हारे विचार नहीं हैं।
जी,
हमारा दर्शन तो बहुत ही छोटा होता है, इसे हमें निश्चय देखना होगा।
लिमिटेड थिंकिंग है,
हमारी सोच सीमित है। हम एक प्रोग्राम करेंगे 26 एपिसोड का, इस तरह हमने सोचा था, लेकिन परमेश्वर ने 40 एपिसोड का प्लान किया था, क्योंकि इसमें इतनी सारी बातें हैं, हमें शुरू में ये बात पता नहीं थी। नहीं तो हम शुरू में ही ये सोच लेते कि ये तो 40वां है। अब देखिए, ये क्या कहता है कि हमें पवित्र आत्मा में बढ़ते और बढ़ते जाना है, और फिर हम ऐसी जगह पर पहुंचते हैं जहां पर हम उसकी योजना को समझते हैं। और दूसरी बात यह है कि हमें बढ़ना है।
स्पष्ट करना। इसमें मुख्य जो है आज हम आज के इस लगभग लास्ट प्रोग्राम में है, इसका जो यूनिकनेस ये है कि आज जो हम बात करेंगे वो है जॉन यूहन्ना 16 से हम कुछ बातें करेंगे, ऐसा हमने सोचा। अब इसमें प्रभु के साथ ही है, क्राइस्ट के साथ ही मूव कर रहे हैं डिसाइपल्स, पर कुछ जगह पर कुछ बातें समझ में आती हैं, समझ गए ऐसा कह रहे हैं, बहुत जगहों पर समझ नहीं आया ऐसा कह रहे हैं। लेकिन ये जॉन चैप्टर 16 जो है वो particularly it's a very unique verse, ये यूनिक चैप्टर, ये यूहन्ना 16 में, और वो भी इसमें पैराबल से संबंधित विषय इसमें है। इसमें तो इस बात को हम कैसे जोड़ेंगे इस जॉन चैप्टर 16 में?
यूहन्ना अध्याय 16 वचन 29 में उसके चेलों ने कहा, देख अब तो तू खोल कर कहता है और कोई दृष्टांत नहीं कहता, इस तरह से कहा। यहाँ पर उसने क्या कहा था? पवित्र आत्मा के बारे में कहा था, और कौन सी कौन सी घटनाएं होने वाली, वो कैसे दुख उठाएगा, ये सब बिल्कुल स्पष्ट बताया। जब यीशु ऐसे बात कर रहे थे तो चेलों ने उससे कहा, अब तो तू खोल कर कहता है और कोई दृष्टांत नहीं कहता, इस तरह कहा। अब देखिए, यही चेला अगर हम थोड़ा पीछे जाए तो यूहन्ना अध्याय 10 में जब दृष्टांत में बात की तो हम समझ नहीं पाए, इस तरह कहा।
जी हाँ,
तो यहाँ पर परमेश्वर और हमारे बीच के कम्युनिकेशन में दो महत्वपूर्ण बातों को हमें देखना है। एक तो प्रभु ने स्पष्ट बातें की और वो उसे समझ नहीं पाए, ये एक है।
सामान्य रूप में हम यही तो अपेक्षा करते हैं। स्पष्ट बता दिया तो सब लोग समझ पाएँगे। यही तो हमारी अपेक्षा होती है। लेकिन किससे बहुत स्पष्ट बात करते हैं, यही तो सवाल है। क्या यह संभव है कि अपने हृदय की सारी बातें सबको स्पष्ट बताएँ?
जी नहीं।
नहीं है। करीबी घेरे के लोगों को ही स्पष्ट बता सकते हैं। देखिए, कई बार तो करीबी घेरे के लोगों के साथ आप पहली के रूप में किसी विषय के बारे में आप उन्हें बताते हैं, ताकि देखें इस बारे में वो क्या कहते हैं। उसी तरह से चेलों से बातें की, दृष्टांतों में बात की तो कई बार स्पष्ट बात की। अब यहाँ पर इस यात्रा को देखिए, हम यूहन्ना के अध्याय 16 में आते हैं। 16 अध्याय 16 में आते हैं। वो सब लगभग यीशु के साथ तीन साल रह चुके थे, यात्रा कर रहे थे।
ट्रैवल कर दिए,
उसके साथ यात्रा करने वाले उसकी बताई आधे से भी ज्यादा बात नहीं समझ पाए, नहीं समझे, नहीं समझे, नहीं समझे कहाँ। केवल इस जगह पर आकर वो कहते हैं, देखो अभी आप हमसे खुलकर बात कर रहे हैं, इस तरह से कहा। किस विषय को स्पष्ट बताना है और किस विषय को दृष्टांतों में बताना यीशु को पता था।
पता है,
पवित्र आत्मा के आने के बारे में उसे दृष्टांतों में नहीं कहना था। यीशु के आने के बारे में यशायाह में दृष्टांतों में नहीं बताया, स्पष्ट बता दिया। देखो, एक कुंवारी गर्भवती होगी और एक पुत्र जनेगी, ये दृष्टांत में नहीं है, स्ट्रेट बता दिया।
स्ट्रेट है,
वो भेड़ के समान वध होने को पहुंचाया गया और वैसे ही उसने भी अपना मुँह न खोला। ये सब स्पष्ट है। इस तरह की बातों में जो कुछ भी स्ट्रेट कहना था उन सबको उसने स्ट्रेट बता दिया है। यहाँ भी ऐसे ही है। उसने आने वाले पवित्र आत्मा के बारे में यहाँ पर साफ बता दिया। अब यहाँ पर वो उनसे बिल्कुल स्ट्रेट सीधी बात करते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या है, जब दृष्टांत में कहा गया तो वो क्यों नहीं समझ पाए, है ना? देखिए अब हमारे बीच की बात है। देखिए आपने ये पहले भी कहा है, वो क्या है, यानी जिन्हें समझना चाहिए वो समझ गए हैं और उनके साथ में जो थे वो इसे समझ नहीं पाए।
समझ गए। नहीं समझे।
ठीक है, हम ये स्वीकार करते हैं कि जब पवित्र आत्मा आएगा तब हम समझेंगे किसी विषय के बारे में।
ए, एक पार्ट है, हाँ।
वो कैसे इस बात को समझे कि वो उन्हीं के बारे में बात कर रहे हैं? वो इस बात को समझ गए थे, वो फरीसी थे।
जी हाँ, जी हाँ, हाँ, हाँ,
वो उसे कैसे समझ गए इस बारे में पूछे तो मैं सोचता हूँ, देखिए कई बार पवित्र आत्मा एक सहायक के रूप में आकर सब कुछ समझने में मदद करता है। इसी तरह से प्रेरितों के काम की किताब में पौलुस कहता है कि वे परमेश्वर को ढूंढे, कदाचित उसे टटोल कर पाए, और फिर आगे कहता है जैसे तुम्हारे कितने कवियों ने भी कहा है। देखिए कई बार इसे समझने के लिए लोगों में पवित्र आत्मा नहीं होता, कदाचित उसे ढूंढे तो उसे पाएँगे। तो इस तरह के विषयों के बारे में यीशु ने फरीसियों से कहा तुम ढूंढ निकालो। लेकिन कई बार देखिए पवित्र आत्मा के मार्गदर्शन के बिना बस पढ़ते हैं ताकि वो इसे ढूंढे और इसे पाए, जिनमें पवित्र आत्मा नहीं है वो भी इसे समझ पाए। इस तरह यहाँ पर ही बताया है। लेकिन यहाँ पर हैरान करने वाली बात है, हालाँकि वो यीशु के साथ थे, लगभग तीन साल तक, लेकिन कुछ विषयों को वो समझ नहीं पा रहे थे।
अंडरस्टैंड नहीं कर सके।
इसी तरह से आज भी बहुत से लोग जिनमें पवित्र आत्मा है वो भी इसे नहीं समझ पाते। देखिए, अब वो पवित्र आत्मा के विषय को मानते हैं, पवित्र आत्मा की संगति और कलीसिया पवित्र आत्मा द्वारा चलती है, लेकिन कलीसिया में प्रकाशन क्यों नहीं है? कलीसिया मतलब मैं ये चर्च वो चर्च नहीं कह रहा हूं, आमतौर पर हम कलीसिया हैं, हम में ये प्रकाशन क्यों नहीं है? ऐसी बात है, पवित्र आत्मा में कोई गलती नहीं है, वचन में कोई गलती नहीं है। कई बार ये तो सुनने वालों का विषय है। आपने कमेंट्स में नीचे में ज़रूर देखा होगा, उसमें कुछ लोगों ने इस तरह लिखा, हम बहुत स्पष्ट रीति से समझ पा रहे हैं, इस तरह किसी ने लिखा, तो कुछ लोगों ने लिखा इसमें बहुत गहराई है, इस तरह कमेंट्स आते हैं। एक कमेंट भी इस तरह से आया, इन प्रकाशनों के बारे में आप इस तरह से क्यों कहते हैं, इस तरह से भी लिखा है। देखिए, एक ही प्रोग्राम के लिए लोगों की अलग प्रतिक्रिया है, रिएक्शंस हैं।
अलग अलग रि, रिएक्शंस,
इसी तरह के लोग यीशु के साथ भी थे। यीशु के साथ होना ये तो महत्वपूर्ण बात थी, लेकिन उससे बढ़कर वो क्या कह रहे इसे समझना जरूरी था। वो यीशु के साथ में क्यों थे? यीशु के साथ रहना था, उसकी बातें सुननी थी, उसके चेले बनना था और अगली पीढ़ी को तैयार करना था, पर उसकी बात ही नहीं समझ पा रहे थे,
अगला रेडी भी नहीं कर सकते।
तैयार नहीं कर पाएंगे। मेरी पीढ़ी में मैंने बताया और मैं सफल हो गया, लेकिन ये तो एक अच्छे अगुवे के चिन्ह नहीं है। क्या करना चाहिए? जो मैंने किया उसे अगले अगुवे तक पहुंचाना है। ऐसे करे तो वो अच्छे लीडर हैं। यहाँ यीशु ने यही किया, वो उन्हें बताते गए और फिर स्पष्ट रूप में बताया, देखो ये आने वाला है। उसी के साथ में एक समय ऐसे आया जब वो दृष्टांत को समझ पाए। एक समय उन्होंने पूछा, हम ये दृष्टांत समझ नहीं पाए, इसे समझाइए, इस तरह उन्होंने पूछा। तो कई जगह पर उसने बताया और चले गए, लेकिन वो उस दृष्टांत का अर्थ समझ नहीं पाए, इस तरह से वो चले गए। अभी इन्हीं चेलों को आज आप लीजिए, पवित्र आत्मा आने के बाद में इन पूरे वचनों की पुराने नियम से तुलना करके बता दिए। चाहे सुसमाचार हो, दानियल की और यूहन्ना की तुलना हमने पढ़ी है, प्रकाशित वाक्य और दानियल की किताब का अध्ययन। अब इन दोनों को व्यक्तिगत रूप में देखें तो दानियल तो वो बड़े घराने से आता था। दानियल के पहले अध्याय को अगर पढ़े तो वो इस्राएल के राजपुत्रों और प्रतिष्ठित पुरुषों के जवानों को ले गए।
जी हाँ,
दानियल बहुत पढ़ा लिखा था। अब देखिए, ये पहला भाग है, ये प्रकाशन का पहला भाग। दूसरा भाग किसे दिया पूछे तो यूहन्ना को। यूहन्ना के बारे में वो खुद और पतरस भी बताता है, हम जो पढ़े लिखे नहीं थे हमारे द्वारा परमेश्वर ने महान काम किए। तो देखिए, प्रकाशन का दूसरा भाग किसे दिया?
एक और कॉन्ट्रास्ट। हाँ,
पूरे विपरीत को। ये बहुत पढ़ा लिखा था और ये अनपढ़ था। दूसरी बात, ये राजघराने से था यानी वो तो राजघराने से आया था, और ये कौन था?
जी हाँ, बिल्कुल अलग है, हाँ।
मछुआरा था।
मछुआरा, हाँ,
ठीक है, तीसरी बात, ये सब कुछ कहाँ से लिख रहा था दानियल? ये देखे तो राजमहल से लिख रहा था। कहाँ पर? नबूकदनेस्सर के राजमहल से, बेलशाजर के राजमहल से, यानी वहां रहकर उसने लिखा। इसने कहाँ पर से लिखा?
जेल से लिख रहे हैं।
बंदीगृह, जेल से लिखा। इन दो विपरीत लोगों को रखकर परमेश्वर ने हमें एक ही प्रकाशन दे दिया। पुराने नियम में वो, नए नियम में ये। इसका मतलब परमेश्वर किसी को भी लेकर अपने तरीके से उपयोग कर सकते हैं। हम कहते हैं हमें प्रकाशित वाक्य समझ में नहीं आता है, उसे देने वाला ये ऐसा ही है। दानियल की किताब इस तरह से थी, इन दोनों को अगर एक साथ जोड़ दे और एक किताब बनाए, इन दोनों की तुलना करके देखिए, दोनों बिल्कुल विपरीत थे। देखिए, यीशु ने बारह लोगों को बुलाया, ये बारह लोग बिल्कुल विपरीत थे, बारह फील्ड से लाए थे, उनको एक साथ में रखा। संसार में एक ही विषय लाने के लिए वो है सुसमाचार। तो सोच के देखिए, उन्हें ये समझाना कितना बड़ा विषय होगा,
जी हाँ, हाँ, अभी तो पढ़ रहे हैं, लेकिन कितना आप आप जिस एंगल से आप कहे थे वो कितना मुश्किल है अभी समझ में आ रहा है।
बहुत मुश्किल। बारह लोगों की पृष्ठभूमि लीजिए, एक चुंगी लेने वाला, तो दूसरी तरफ उनमें से कुछ मछुआरे थे, यानी उन्हें किस तरह से ये समझाकर बताएंगे।
इन लोगों का एकजुट होना ही मुश्किल है।
अब देखिए, मैं केवल उदाहरण के रूप में ये कह रहा हूं, किसी को गिराना या उठाने के लिए नहीं, उदाहरण के रूप में कह रहा हूं। कहीं अच्छा पढ़ने वाला लड़का और एक कम पढ़ने वाला, यानी एक एवरेज स्टूडेंट है, उन सबको एक क्लास में रखकर एक ही पाठ सिखाया जाता है, फिर भी सबका रिजल्ट एक ही जैसे नहीं आता है।
जी हाँ,
संभव नहीं है ना, यानी एक से एक रिजल्ट मिलेगा, दूसरे से अलग रिजल्ट मिलेगा, उसका ग्रास्पिंग पावर अलग है, इसका ग्रास्पिंग पावर अलग है।
जी हाँ,
इस तरह की परिस्थिति में यीशु बैठे थे, वहां बारह लोग थे, बारह लोग कुछ ऐसे थे कुछ भी कहे तो भी समझ नहीं पाते थे, यानी किस हद तक क्या कर सकते थे। अब कहिए कि इस परिस्थिति में पौलुस को वहां पर रखते, उदाहरण के लिए, यीशु जो भी कहते तो कौन समझता?
जी हाँ, ग्रास्प कर सकते हैं,
पौलुस के लिए समझना आसान था ना, समझ सकता था। इस हद तक तो पतरस भी समझ नहीं पाता था।
नहीं कर सकते।
देखिए, इसी तरह से बारह लोगों के सामने एक ही दृष्टांत। अब उनमें से एक कहता है कि मैं इसे समझ नहीं पा रहा हूं। उसके बाद में एक ग्रुप ने कहा हम इसे समझ नहीं पाए, किसी को भी समझ में नहीं आया।
जी,
इस तरह से स्वर्ग के जो रहस्य है वो आकर संसार को देना, उसका लक्ष्य कहे तो बस एक शब्द में कहकर मैं आगे बढ़ूंगा। बेटा घर में आकर बताता है मैथ्स में मार्क क्यों कम मिले, टीचर ने अच्छे से नहीं सिखाया। जब वो कहता है कि मैं इसे समझ नहीं पाया तो उसने उस पाठ पर अच्छे से ध्यान नहीं दिया, तो फिर टीचर का नाम खराब होता है। अब उसे ये समझाना होगा, बारहों को समझाना होगा, क्योंकि अगर ये बारह लोग इसे समझ गए तो ये लोग जाकर अगली पीढ़ी को इसे समझाएंगे। ये सारी बातें उन्हें समझाने के लिए प्रभु को किस तरह का शिक्षक होना चाहिए।
कि वो ऐसे कह सके, ओ अभी मैं इसे समझ पाया।
यहाँ बता तो दिए ना,
उसने खुद कहा तुम्हें बताया गया, बताया, अब तुम समझ सकते हो, अच्छे से समझ सकते हो।
सिक्सटीन चैप्टर में बता दिए, स्पष्ट समझ में आ गया। अब तो आप स्पष्ट बात कर रहे हैं ना,
हाँ, खुलकर बता रहे हैं, लेकिन रहस्यों को स्पष्ट कैसे बता सकते हैं? वो बार बार कहते चले गए, पिता ने जो दिया है वो मैं दूंगा, मैं अपने आप से कुछ नहीं करता, ऐसे कहा। अब देखिए, कई बार देखिए, हाल ही में मैंने इस तरह पढ़ा कि स्कूल के एक टीचर ने एक क्लास ली, तो बताते वक्त उन्होंने जो तरीका अपनाया विद्यार्थियों को समझाने के लिए, उन्होंने नया तरीका अपनाया था। नया तरीका अपनाने के बाद स्कूल ने बुलाकर कहा, आप ये तरीका मत अपनाइए, ये जो तरीका है ये स्कूल में उपयोग नहीं करना चाहिए। कहा हम जिस तरह से सिखा रहे हैं उसी तरीके से आपको सिखाना है।
बस उसी को
देखिए, मैं ये सोचने लगा, इस तरीके से बताने पर बच्चे समझेंगे या नहीं समझेंगे, ये एक विचार है, लेकिन स्कूल ने कहा इस तरीके को मत अपनाइए। उदाहरण के लिए कह रहा हूं, अगर कोई इंस्ट्रूमेंट लाया गया, उसे दिखाते हैं, एक्सप्लेन करते हैं, पर स्कूल स्वीकार नहीं करता, आप ऐसा नहीं कर सकते।
एक्सप्लेन कर रहे हैं।
यानी क्लास में जो तरीका अपनाया गया ये उसी तरह की परिस्थिति में थे। पिता ने जो कहा वो कहता हूं, तो यानी यहाँ उसने जो कहा वही मैं कह रहा हूं, पर ये समझ नहीं पा रहे हैं। अब उसे ये समझाना होगा। देखिए वो किस तरह के टीचर, किस तरह के अगवे हैं, है ना। कई बार अगवे मंच पर आकर बोलकर चले जाते हैं, उन्होंने जो कहा वो बैठे हुए लोग नहीं समझ पाते, वो जाकर उनसे पूछ भी नहीं सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जो अगवा कह रहा है, टीचर कह रहा है, वो उसे समझ पाई या नहीं ये देखना है। ये यात्रा बहुत महत्वपूर्ण है। इसके लिए साढ़े तीन साल चाहिए थे। अब देखिए, जैसे कि पहले कहते थे, कलीसिया में पास्टर की अधीनता में कम से कम पाँच या दस साल आपको बिताना जरूरी है कहते थे, क्योंकि यीशु के साथ रहने के बाद भी साढ़े तीन साल लग गए कि वो उन बातों को समझ पाए। उन्हें साढ़े तीन साल लगे सबसे उत्तम शिक्षक यीशु से सीखने के लिए।
जी हाँ,
आज तक के कोई भी टीचर यीशु के जैसे नहीं हैं। तो मैं तो यही करूंगा कि यीशु के लिए साढ़े तीन साल लगे, तो हम जैसे लोगों के लिए पाँच या दस साल तो लगेंगे।
बेसिक
बेसिक मैं कह रहा हूं सेवकाई के लिए, विश्वासी के लिए नहीं।
मिनिस्ट्री में
सेवकाई के लिए समर्पण करके मैं सेवकाई के लिए आया कहकर तो पांच साल तक क्या करना है?
डेडिकेट करना
समर्पण करना है, साथ में रहना है। इस समर्पण के द्वारा जो कुछ भी सीखा है, तभी वो विषय जो कि उनके पास में है वो लोगों तक पहुंचेगा। आजकल ऐसे इस तरह से राह देखना नहीं है, इस तरह की यात्रा में जाना ही नहीं है। अगर आप थोड़े क्रोध में आकर उनसे कहें तो वो अलग सेवकाई शुरू करेंगे। वो बढ़े नहीं बढ़े कोई नहीं जानता। अगर उनमें से आधे लोगों से अगर पूछे कि आपको क्या समझ में आया, एक दृष्टांत भी नहीं समझे, दृष्टांत छोड़िए, एक वचन भी नहीं समझे, वो घर चले जाते हैं। कारण क्या है? एक समूह में होकर अध्ययन करना कि विषय को समझे, उसमें चूक गए। आज यही तो हमारी यात्रा में सबसे बुरी दशा है। यीशु के साथ रहकर साढ़े तीन साल यात्रा करने के बाद वो अच्छे से समझे और कहते हैं, जो खुलकर कहा वो हम समझ गए। शुरू में बहुत सी बातें बताई लेकिन हम नहीं समझ पाए क्या कह रहे थे, नहीं समझ पाए कौन सी यात्रा में जा रहे थे, यानी सामान्य रूप में कहते हैं कि माइंडसेट ही नहीं समझ पाए।
हम्म, इसके पहले भी वो कहते कि मैं बस थोड़े दिन के लिए जिंदा रहूँगा। उसको भी पूछते हैं कि क्या भाई ये थोड़े दिन के लिए जिंदा रहूँगा, ऐसा ऐसी बात कर रहे हैं, वो भी पूछ रहे हैं।
देखिए यहाँ पर मैं जा रहा हूँ इस तरह कहा, इसे समझे बिना जानते हैं उन्होंने उससे क्या कहा, अगला कौन आएगा, कहिए वो चले गए, कहिए आप में और मुझमें लड़ाई हो गई। न्याय के अनुसार क्या है, यानी इसने कहा कि ये जा रहा है तो क्या ये सच में मर जाएगा? घर में भी मजाक में हम ये कहते हैं ना, मैं तुम सबको छोड़कर जा रहा हूं, तो बच्चे पूछते हैं आप ऐसा क्यों कह रहे हैं, है ना? बारह लोगों ने कोई सवाल नहीं पूछा, बस वो तो यही कह रहे थे कि हम तो कुछ समझ नहीं पाए हैं। अब इसके बाद में वो इसे समझ पाए। मैं केवल यही नहीं कह रहा हूं कि पवित्र आत्मा आने के बाद में ही ये घटना वहां पर हुई थी। मैं ये जानता हूं पवित्र आत्मा आने के बाद में हम वचन समझते हैं, इसमें कोई बदलाव नहीं, वही तो हमें सब कुछ समझाता है। देखिए, कुछ विषय में बुनियादी रूप में, सामान्य रूप में हमने यीशु को स्वीकार किया है, हमारे विवेक में उसे स्वीकार किया। पवित्र आत्मा पाए बिना कुछ लोगों को देखिए, यीशु ने जो कहा उसे पूरी तरह समझ पाए। देखिए, उसने कहा नथानियल के बारे में, निकोदेमुस के बारे में, उनमें पवित्र आत्मा नहीं था। जो ये कह रहे थे वो समझ पा रहे थे। ये बात सच है ना? देखिए, यहाँ पर और भी बात है, यहाँ और भी कुछ हो रहा है। यहाँ पर देखा जाए तो स्वर्गीय रहस्यों को उन्होंने बहुत ही साधारण रूप में लिया था। यीशु जिन्हें ढूंढते हुए आए, उन्होंने यीशु को बहुत गंभीरता से लिया, पर जो लोग यीशु के साथ में थे उन्होंने यीशु की बात को गंभीरता से नहीं लिया। बाद में ही उन्होंने इसकी गंभीरता को समझा।
समझ में आता है।
अब यहाँ यूहन्ना में ही देखिए सोलह में वो समझ गए कि वो तो परमेश्वर का पुत्र है। ये कहते हैं, देख अब तो तू खोल कर कहता है, अब हम जान गए हैं, इससे हम विश्वास करते हैं कि तू परमेश्वर की ओर से आया है। वचन तीस में अब उन्होंने जो कहा उसके आधार पर कह सकते हैं कि ये तो परमेश्वर से आया है, इतना वो समझ गए।
जी हाँ,
फिर प्रभु ये कहते हैं, तुम अभी तो ये कह रहे हो, परंतु तुम सब तितर-बितर होकर अपना अपना मार्ग लोगे, मुझे अकेला छोड़ दोगे। जब ये ऐसे है तो क्या उसे महसूस नहीं कर पा रहे थे? यीशु ने ये बातें कही और अपनी आंखें आकाश की ओर उठाकर कहा, इन लोगों ने क्या उत्तर दिया लिखा नहीं है। इसलिए कहता हूं, जो यीशु के साथ में रहते थे उन्हें इसकी गंभीरता पता नहीं थी, इसका मूल्य पता नहीं था। दूर से आने वालों को मूल्य पता था।
देखिए, कई बार यही तो समस्या होती है। देखिए, हमारे पास में जो, हमारे पास में जो है, अगर वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है, हम उसकी कीमत को नहीं पहचानते हैं।
इट इजंट वैल्यू
कई बार कुछ लोग उसे बाहर से देखते हैं तो उसकी कीमत को जानते हैं और ये तो बहुत ही मूल्यवान है। कई बार जब वो आकर बताते हैं तभी हम उसके मूल्य को जान पाते हैं।
जी।
किसी ने एक बार मुझे कलाई की घड़ी भेंट की। सामान्य रूप में मुझे घड़ी पहनना पसंद नहीं। ये नहीं कि मैं उसे गलत समझता हूँ। घड़ी पहने तो हाथ में वजन महसूस होता है। लाइट वेट की घड़ी होती तो ठीक था। एक घड़ी दी और मैंने वो घड़ी बाजू में रख दी। और फिर एक दिन मेरे बेटे ने पूछा कि आप ये घड़ी क्यों नहीं पहनते हैं? सामान्य रूप में मैंने कहा, वजन महसूस होता है। आपको घड़ी की कीमत पता है? कितनी है? दस हज़ार रुपये की है। दस हज़ार की घड़ी? पहले मैं तीन सौ चार सौ रुपये की घड़ी पहनता हूँ और अभी हज़ार रुपये की। दस हज़ार की घड़ी, जब ऐसे कहा, उसके बाद में मैंने वो घड़ी उठाई, उसे अच्छे से साफ किया और पहनने लगा। फिर उसे अलमारी में रखना शुरू किया। <laughs> देखिए, अब उसके कीमत को क्या हुआ?
तब पता नहीं चला।
पहले पता नहीं था। कोई आकर बताता है तब मूल्य जानते हैं। उसी तरह से यीशु मसीह का जो मूल्य है, जो यीशु के साथ थे वो उसे नहीं जानते थे।
पता नहीं चला।
वो उसका मूल्य नहीं जानते थे, इसलिए उसकी बातों का भी मूल्य नहीं जानते थे। सोचिए जरा, यीशु के जाने के बाद इतना कुछ याद करके उन्होंने ये सब लिखा पवित्र आत्मा की प्रेरणा से, तो कैसे महसूस किया होगा? ओह, हमने इन सारी बातों को ऐसे ही छोड़ दिया। जब वो साथ में थे हम उससे पूछ सकते थे, हमने बहुत कुछ मिस किया, कितना कुछ जान सकते थे।
जी।
पतमुस टापू पर जब यूहन्ना पर यह प्रकट किया गया, यूहन्ना ने इतना प्रकाशन पाया, उसे समझाने के लिए उसे बताने वाला उसके साथ में था। हम क्या करते हैं, मिस करते हैं, इस तरह का विचार आता है। यही तो है। देखिए, यहाँ पर तीन साल के बाद में उसने कहा, देख अब तो तू खोल कर कहता है, हम इसे समझ पाते हैं, लेकिन उन्होंने साढ़े तीन साल तक क्या नहीं किया।
साथ ट्रैवल करते हुए पता नहीं चला।
स्वर्ग ने उन बातों को शायद ऐसे ही रख दिया, यानी कुछ विषय बस रहस्य ही रह गए उसके बाद।
तो ऐसे समझे क्या, समझ में न आने पर भी हम कोशिश करके उसे जब खोजते हैं, पवित्र आत्मा के साथ जब खोजते हैं, प्रभु जो है विलिंगली उसे कहते ही आ रहे हैं, क्योंकि उतने सारे डिसाइपल सेक्रीफाइस हो रहे हैं, उनका लाइफ ही सेक्रीफाइस कर रहे हैं।
जी हाँ, जी हाँ। दानियल की किताब में देखें तो वहाँ वो दर्शन देखता है। सातवें अध्याय में देखने के बाद उस दर्शन के बारे में दस सिंह और फिर छोटा सिंह इसके बारे में चिंतित होता है, ऐसे कहता है।
जी हाँ, he is interested to know.
Interested. जब ये जाकर पूछता है तो स्वर्गदूत आकर बताता है, जो विवरण तूने मांगा था उसे बताने के लिए मैं आया हूं, और इस तरह वो उसका विवरण देता है। वहां स्वर्गदूत ने बताया, पर ये तो यीशु के साथ में थे। यहां भी वैसे ही था, जाकर पूछते तो विवरण देते, क्या तुम्हें अब तक ये समझ में नहीं आया? लेकिन यीशु क्या अपेक्षा कर रहे थे, तुम्हें इसके ऊपर आना होगा, मैंने जो कहा समझना होगा।
हाँ, अगले लेवल पर आना है।
अगले स्तर पर एक जगह कहा, खमीरी रोटी के बारे में फरीसियों और हेरोदेस के खमीर से सावधान रहो कहा। उसके तुरंत बाद चेले पूछते हैं, वो आपस में विचार करने लगे, हम रोटी नहीं लाए इसलिए वो ऐसे कहता है। ये जानकर यीशु ने उनसे कहा, तुम क्यों विचार करते हो कि हमारे पास रोटी नहीं है? क्या मैंने पांच हजार लोगों को भोजन नहीं दिया, चार हजार को भोजन नहीं दिया? तुम क्या कह रहे हो? मैं तो कुछ अलग ही कह रहा हूं। तो परमेश्वर की अपेक्षा ये है तुम इस लेवल पर आ जाओ। ऐसे कहने पर अपेक्षा होनी चाहिए, लेकिन चेलों में ये बात तो नहीं थी, वो उनमें नहीं थी, आज भी नहीं है। परमेश्वर के बहुत से दासों में ऐसा व्यक्ति आकर निश्चय फंस जाता है। वो तो बाइबल टीचर हैं, या कहिए कि पंद्रह या बीस साल से वो बहुत अच्छे पास्टर हैं, और उनके साथ में उनका असिस्टेंट होता है। वो जो कुछ भी कहते हैं उस बात को ये नहीं समझते, वो उल्टा ही करते हैं।
नहीं समझेंगे।
देखिए, वो तो ऐसे टेंशन में आते, मैं सोचता था उस तरह के लोगों को अपने क्रोध पर नियंत्रण रखने के लिए ये लोग तो <laughs> टेस्ट हैं।
हम्म, जी हाँ।
कई बार देखिए हम एक अलग व्यू या एंगल से कहते, वो अलग एंगल से इसे समझते और वैसे ही करते हैं। इसी तरह से जब आप बोलना शुरू करते हैं तो वो वो समझते हैं और उसे वैसे ही करते हैं। ये बड़ा गिफ्ट है। बसलेल के बारे में बाइबल में इस तरह से कहा, परमेश्वर ने मूसा से कहा, मैंने तुझे पहाड़ के ऊपर जो दिखाया वैसे तू नीचे इसे बना, लेकिन बहुत सोच कर इसे बनाना। इसके लिए मैंने बुद्धि किसे दी बताया? बसलेल को दी है। कहा, तूने देखा है, वो बनाएगा, वो जो बना रहा है वो सही है क्या देखना।
हम्म, वो भी कह रहे हैं।
ये भी कहा, वो गहरी सोच रखता है, वो जो बना रहा है उसे सही है क्या देखना। कई बार शरीर में ज्यादा सोचने से कुछ बदलाव आते हैं, वो बनाएगा लेकिन वो सही है क्या ये तू देखना। तभी तो स्वामी जो सोच रहे हैं ये वैसे ही बनाता है। स्वामी ने नहीं बताया, किसे नहीं बताया? परमेश्वर ने बसलेल को नहीं बताया। मूसा ने कहा और बसलेल बना रहा था। यानी बहुत सोच विचार करना है। जरा सोचिए, अभी हमारे पास इस तरह का असिस्टेंट होगा तो क्या होगा?
वर्क ही बहुत इजी हो जाएगा
जी हाँ, जब आपको दस परसेंट अच्छा आउटपुट मिलता है तो आप क्या अपेक्षा करते हैं?
और थोड़ा बेटर आएगा।
मैंने जो बताया उसका अस्सी प्रतिशत भी कर दिया तो ठीक है, ऐसे आप सोचते हैं, पर वो चालीस ही करता है।
हम्म, तो परलोक में जो है वो हमें कैसे देख रहे हैं, ऐसा एक सोच भी आता है।
जी हाँ,
मुझे समझने पर अच्छी तरह काम करेंगे ना ये।
अच्छा करेगा, समझना ही होगा, यू मस्ट.
जी हाँ, समझना है।
इसी तरह है, यीशु बार बार कहते हैं, अब तक तुम इसे नहीं समझे, अभी भी ये दृष्टांत नहीं समझे, मैंने जो कहा उसे अब तक तुम नहीं समझे, इस तरह कहते हैं। वो क्या अपेक्षा कर रहे हैं? मैंने इतने विषय के बारे में बताया है, इसे समझना चाहिए, मैं जो कह रहा हूं वो कैच करना चाहिए। इस तरह कई बार हम क्या सोचते हैं, पवित्र आत्मा पाने के बाद में ये सब पवित्र आत्मा पाने के बाद में आना चाहिए, पवित्र आत्मा आने के पहले अपेक्षा करते हैं। यहाँ कहते हैं मैं जाकर पवित्र आत्मा भेजूंगा, वो आकर तुम्हें सारे सत्य बताएगा। वो अपनी ओर से नहीं कहेगा, मुझसे पिता से सुनकर वो तुम्हें बताएगा। वो तो अपनी ओर से नहीं बोलेगा। देखिए पवित्र आत्मा क्या देता है, इसके बाद में पवित्र आत्मा के बारे में वचन में पवित्र आत्मा के बारे में बताया है। यीशु के साथ में रहते हुए इन विषयों को समझना था, पर वो उसे नहीं समझ पाए थे। अगर वो इसे समझ लेते तो वो यीशु मसीह से और क्या पाते।
समझ रहे हैं ना? देखिए, इसके बारे में एक वचन में यीशु ने कहा है, मुझे तुमसे और भी बातें करनी है परंतु अभी तुम उन्हें सह नहीं सकते। यानी अगर मैं तुम्हें बताऊं तो तुम उन्हें सह नहीं सकते। यूहन्ना 16 में कहा है।
वो भी कह रहे हैं।
ऐसी बहुत सी बातें हैं। देखिए, यहाँ पर अगर वो इसे समझ लेते, जो उसने कहा अगर उसे मानते, तो ऐसी बहुत सी बातें, दृष्टांत बहुत सी बातों के विषय में बताते, लेकिन उसने ये नाप रखा हुआ है, इसलिए स्वर्ग ने इसे ऐसे रख दिया।
सो John चैप्टर 16 में एक मुख्य क्लाइमैक्स है। क्या है कि अभी आपने जो कहा वो समझ में आ गया, ये एक आकार पर आ गया है। मैंने इसे इस तरह समझा। हमने तकरीबन 40 एपिसोड्स किए, दृष्टांत और रहस्य। अब इस कार्यक्रम के 40 एपिसोड को जिन्होंने देखा उनको अभी जो हमने कहा वो समझ में आएगा। ये मेरी समझ है, कुछ हद तक।
कुछ नाप तक समझ पा रहे हैं।
जी हाँ, समझ में आएगा और ये बहुत ही सटीक रहेगा एक अंत के लिए। मैंने भी नहीं सोचा था कि 40 एपिसोड्स होगा, बट अभी एक पार्ट समझ में आ रहा है। अ, अगला हम क्या करेंगे, हमने रेवलेशन से शुरू किया था। रेवलेशन में हमने 3 सीज़न किया, बाद में हमने ऑफिस ऑफ द चर्च का एक सीज़न किया, उसका भी कुछ एपिसोड्स किए। दृष्टांत रहस्य भी आज समापन पर है। नेक्स्ट जो है, अब दर्शक बहुत सारे सवाल भी पूछ रहे हैं, क्या उसके आधार पर हम कुछ करेंगे, ऐसा एक सोच है।
एक बात तो ये है, बहुत से बहुत से मतलब हमने अपनी ओर से सबसे अच्छी कोशिश की है।
जी हाँ,
I think more than 200 episodes we have done हो गए हैं।
ज़्यादा ही हमने किया है।
यानी इस तरह से हम आगे बताते जाएंगे, पर कुछ समय देंगे कि वो अपने संदेह बताए, क्या नहीं समझ पाए, ये क्या पूछना चाहते हैं इसके बारे में ये।
जी हाँ,
तो देखिए, अब तक हम दोनों बैठकर बातें करते रहे। कुछ दिनों तक दर्शकों को बोलने दीजिए, उन्हें पूछने दीजिए।
हाँ ज़रूर।
हमने अब तक जो एपिसोड्स में सिखाए इसमें आपके कौन से संदेह हैं उन्हें पूछने दीजिए, और फिर कुछ दिनों तक सवाल जवाब होंगे।
जी हाँ,
मुझसे बहुत से लोग सवाल पूछते हैं, डाउट्स पूछते हैं, फ़ोन करते हैं, मेरे ऑफिस में आकर मुझसे मिलते हैं। उनके जो डाउट्स हैं उन्हें मैं समझा कर बताता हूँ। जैसे हम इतने वाइड मीडिया में जा रहे हैं तो इस तरह के संदेह बहुत से लोगों के लिए मदद करेंगे।
यूज़फुल होगा।
दर्शकों के प्रश्न वो हमें भेज सकते हैं ईमेल आईडी पर या Whatsapp नंबर पर जो स्क्रीन पर आ रहा है।
जी हाँ, हाँ बिल्कुल।
यदि इस पर ये भेजते हैं तो इस तरह से एपिसोड में हम उन सवालों को लेकर उसके बारे में चर्चा करेंगे, उसका जवाब देंगे। साथ ही हम भी ये समझ पाएंगे कि हमारे प्रोग्राम को किस हद तक समझ पा रहे हैं, ये जानेंगे। तो देखिए, यहीं पर हम दृष्टांतों के रहस्य की सीरीज खत्म करते हैं और फिर आगे क्यू एंड ए शुरू करते हैं इन बातों पर आधारित होकर।
जी हाँ,
तो कृपया करके आप अपने सवाल भेजिए, हमें भेजिए। अश्विन ब्रदर और मैं दोनों कोशिश करेंगे कि आपके सवालों के जवाब दें।
सारे एपिसोड में मुझे खुशी इस बात में है कि स, सब एपिसोड्स में मैं ही सवाल करता हूँ, अब दर्शक सवाल करेंगे, इसलिए मुझे थो, थोड़ा सा रिलीफ मिलेगा।
जी, आप तो ये कह सकते हैं, कुछ भी हो जवाब तो मुझे ही देना है। <laughs> देखिए, कुछ लोगों ने ये कहा है, अश्विन ब्रदर बहुत अच्छे सवाल पूछते हैं, अच्छा जवाब पाने के लिए अच्छा सवाल होना चाहिए, इस तरह से।
<laughs> हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा सवाल। <laughs> जी हाँ जी, दर्शकों के लिए उपयोगी हो ऐसा एक कार्यक्रम, और प्रभु की कृपा से ये कार्यक्रम वो चला रहे हैं। धन्यवाद ब्रदर Jagan, आपके साथ ट्रैवल करने के बाद मुझे भी बहुत सारे विषय को सीखने को मिला है। स्पिरिचुअल जर्नी के अगले स्तर में जाने के लिए ये कार्यक्रम एक, एक, एक पिलर जैसा है। जी हाँ, तो हम भी बहुत से सवालों के साथ जवाबों का भी इंतज़ार करते हुए हम ट्रैवल करेंगे। उसके बाद प्रभु हमें कैसे लीड कर रहे हैं देखकर वो इस जर्नी को भी एक और दृष्टिकोण से हम और कार्यक्रम करेंगे, ये मेरा प्रेयर है। इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और उसके अलावा ये दृष्टांत और रहस्य जो है, इसके अंदर इतने सारे विषय हैं, ये बहुत से लोग देखकर ये कह रहे हैं, और आपके ट्रैवल के लिए भी दर्शक हमारे लिए सिर्फ प्रे करें, हम दोनों इसी के लिए ट्रैवल कर रहे हैं। So we want thank you and also thank God for this wonderful journey of दृष्टांत और रहस्य। अगले कार्यक्रम में सवाल और जवाब इस शीर्षक में हम कार्यक्रम करेंगे। इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
धन्यवाद।
दृष्टांत और रहस्य इस कार्यक्रम को देखने के लिए धन्यवाद। इस कार्यक्रम के माध्यम से प्रभु के राज्य के रहस्य को आप जाने होंगे, यह हमारा विश्वास है। इस कार्यक्रम को बहुत से लोगों के साथ साझा करें।